Hi friends, welcome to back Ansari29। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे Fire Alarm System में जो Ground Fault होता है उसे किस तरह से ट्रबल शूट किया जाता है। इसके पहले मैंने एक वीडियो और बनाया हुआ है fault and troubleshooting in fire alarm system. उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हुआ है, तो आप जाकर उसे देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, Ground Fault क्या होता है? बेसिकली क्या होता है, Fire Alarm System के अंदर जो डिवाइसेस होते हैं जो फील्ड पे लगे होते हैं, अगर उन फील्ड के जो डिवाइस के जो केबल्स होते हैं एक्सीडेंटली तौर पर अगर किसी शीट पर या किसी ग्राउंड या बॉडी पर, किसी अदर बॉडी पर टच हो जाते हैं जो ग्राउंड से कनेक्टेड है, तो Ground Fault पैनल में आता है। Ground Fault पैनल आने का एक रीज़न ये भी हो सकता है, लाइक कभी-कभी क्या होता है, कहीं लीकेज हो जाता है या मेंटेनेंस वर्क साइट पर होता है या कोई इलेक्ट्रिकल वर्क होता है जिससे केबल कहीं लूज़ हो सकते हैं, उस वजह से भी Ground Fault आने के चांसेस हैं। इस तरह आप इस पिक्चर में देख सकते हैं किस तरह से केबल जो है वो ब्रेक हो गया है और ब्रेक होने के बाद वो अगर मेटल बॉडी पर टच हो जाता है तो Ground Fault आ सकता है। इस, इस पिक में आप देख सकते हैं, यहाँ पर देखिए पैनल के अंदर इतनी कंजेस्टेड wiring है जिसकी वजह से अगर कोई भी पीसीबी का केबल अगर मेटल की बॉडी पर, जो पैनल की बॉडी होती है, अगर उस पर टच कर जाता है तो भी Ground Fault आता है। चलिए मैं एक एनिमेशन वीडियो के ज़रिए आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि इसे हम किस तरीके से ट्रबल शूट करते हैं।
तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये एक मेरा फायर पैनल है जिसमें मेरे फील्ड के केबल जोन 1, जोन 2 और हूटर का केबल कनेक्टेड है और एक पावर केबल है जो कि इसको पावर सप्लाई कर रहा है। ठीक है, मान लीजिए हमारे पैनल पर जो है वो Ground Fault आ जाता है तो साइलेंस कर लेते हैं हम पैनल को और उसके बाद हम क्या करेंगे, पैनल को ओपन कर लेंगे और जितने भी फील्ड के केबल है उसको वन बाय वन हम जो है रिमूव कर देंगे। रिमूव करने के बाद हम पैनल को जो है वो रीसेट करेंगे। रीसेट करने के बाद एटलीस्ट हम पाँच मिनट तक वेट करेंगे और ये चेक करेंगे Ground Fault स्टिल प्रेजेंट है या नहीं। इनकेस अगर Ground Fault जो है प्रेजेंट हमारे पैनल पर है तो इसका मतलब ये है कि जो वो Ground Fault है वो आपके पैनल में ही, और ये सिर्फ जो है टेन परसेंट ही चांस होता है कि जो Ground Fault है वो पैनल में प्रेजेंट होता है। ज़्यादातर केस में ऐसा होता है कि वो फील्ड पे होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया हुआ है। तो हम एटलीस्ट पाँच मिनट वेट करेंगे और ये चेक करेंगे कि Ground Fault स्टिल हमारे पैनल पर प्रेजेंट है या नहीं। इनकेस अगर Ground Fault स्टिल हमारे पैनल पर प्रेजेंट है तो आप देख सकते हैं इस इमेज में कि यहाँ पर जो है पैनल कितनी कंजेस्टेड wiring होने की वजह से मे भी हो सकता है कि कोई भी जो पैनल के जो के पीसीबी के जो केबल्स है वो बॉडी पर टच कर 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 रहे हो और उसके बाद जो है वो Ground Fault आ रहा है। इनकेस अगर Ground Fault नहीं आता है तो हम क्या करेंगे, one by one by one एक एक सर्किट को जो है हम वो कनेक्ट करेंगे। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एनएससी को पहले कनेक्ट कर लिया है, उसके बाद मैं पाँच मिनट वेट करूँगा। उसी तरह मैं जोन टू को कनेक्ट करूँगा और जोन वन को कनेक्ट कर, कनेक्ट करूँगा। हर एक सर्किट को कनेक्ट करने के बाद मैं एटलीस्ट पाँच मिनट जो है वो वेट करूँगा और ये चेक करूँगा कि कौन से जोन में मेरा Ground Fault प्रेजेंट है। मान लीजिए मेरे केस में जोन टू में प्रेजेंट है, तो मैं आपको एक एग्जाम्पल के ज़रिए समझाता हूँ। ये हमारा एक फील्ड है जिसमें हमारे दो एरिया है, research area, non research area, और ये कुछ डिटेक्टर्स मैंने आपको समझाने के लिए इंस्टॉल किए हुए हैं। और ये जो मेरे हूटर्स है, ये हूटर सर्किट है, ठीक है। जो मुझे नहीं चाहिए मैं उस लेआउट से रिमूव कर देता हूँ, जैसे कि एन ए से सर्किट और ये जोन वन। अब मेरे पास सिर्फ जोन टू है। जोन टू में मेरे एट डिटेक्टर है जिसको मैंने लेबलिंग किया हुआ है, zone one two, zone two two, zone one से लेके आठ डिटेक्टर्स। अब इस केस में मैं क्या करूँगा, जो फोर्थ मेरा डिटेक्टर है उस डिटेक्टर को जाकर वहाँ पे मैं जो आउट सर्किट केबल है वो मैं निकाल दूंगा। इसका मतलब ये होगा कि मेरी जोन फर्स्ट डिटेक्टर से लेके फोर्थ डिटेक्टर जो है ये वर्किंग में होगा और fifth detectors to eight detector आप देख सकते हैं ये मेरा नॉन वर्किंग में होगा। इस सिचुएशन में अगर Ground Fault आपके पैनल पर अभी भी प्रेजेंट है तो इसका मतलब वो जोन फर्स्ट डिटेक्टर से फोर्थ डिटेक्टर के बीच में ही प्रेजेंट है। अगर आपका Ground Fault प्रेजेंट नहीं है इस वर्किंग सर्किट में तो हंड्रेड परसेंट चांस है कि वो fifth detector to eight detectors के बीच में प्रेजेंट हो सकता है। चलिए और इसको अच्छे समझाने के लिए मैं और एक एग्जांपल लेता हूँ। मान लीजिए यहाँ पर फिफ्टीन डिटेक्टर है। इस केस में मैं क्या करता हूँ, पाँच पाँच का ग्रुप बनाता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल मैं फिफ्थ डिटेक्टर पर जाता हूँ और आउटपुट सर्किट केबल को है जो निकाल देता हूँ। इससे क्या होगा कि मेरा फर्स्ट डिटेक्टर से लेके फिफ्थ डिटेक्टर जो है वर्किंग में रहेंगे। अगर इस केस में मेरा Ground Fault प्रेजेंट है तो वो फर्स्ट डिटेक्टर से लेके पांच डिटेक्टर के बीच में ही प्रेजेंट है। अगर वो नहीं है तो मैं अगेन इसे कनेक्ट कर दूंगा और टेंथ डिटेक्टर पर जाकर आउट सर्किट का केबल निकाल दूंगा। तो इस, इस, इस सिचुएशन में क्या होगा, first to ten detector working में होंगे और इलेवन से फिफ्टीन जो है वो नॉन वर्किंग में होगा। अगर स्टिल Ground Fault प्रेजेंट है आपकी सर्किट में तो मे बी चांस है कि वो सिक्स्थ टू टेंथ में होगा, क्योंकि हमने ऑलरेडी वन से फाइव तो चेक कर लिया है, तो सिक्स से टेन के बीच में ही होगा। अगर इन केस नहीं होता है तो हम इसको कनेक्ट कर देंगे और कनेक्ट करने के बाद हम क्या करेंगे जो है आ, इसी तरह हम आगे स्टेप बाय स्टेप चेक करते हुए जाएंगे तो हमें Ground Fault पता चल जाएगा।
सेकंड एग्जांपल में मैंने आपको बताया कि 15 डिटेक्टर थे, उसको मैंने किस तरीके से फाइव फाइव के रेंज में डिवाइड करके जो है Ground Fault की तरफ मैंने पहुंचा है। उस तरीके से आपके केस में हो सकता है कि इन केस आपके केस में थर्टी डिटेक्टर्स हो सकते हैं। आप टेन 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 का एक बैच बना लीजिए और उस हिसाब से आप रेक्टी आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि Ground Fault कौन से बैच में है, बैच वन में है, फर्स्ट से टेन डिटेक्टर्स में है या इलेवन से ट्वेंटी डिटेक्टर में। इस तरीके से आप जल्दी से जो है Ground Fault की तरफ आप पहुंच सकते हैं और उसे रेक्टिफाई कर सकते हैं। अगर फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आए और आप चाहते हैं ऐसे ही वीडियो आपको मिलता रहे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं नए वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिले। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।